नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TIMS Academy में। आज हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh के इतिहास से जुड़े कुछ क्वेश्चंस। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें। दोस्तों, हमने पुलिस एंड फॉरेस्ट गार्ड की कोचिंग के नए बैचेस स्टार्ट कर दिए हैं। अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर जाकर कॉन्टैक्ट करें। चलिए शुरू करते हैं आज का video. Question number one, Himachal Pradesh में बौद्ध धर्म का प्रवेश कब हुआ था? इसका आंसर है 242 बीसी। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए मझिम नाम के भिक्षु को Himachal Pradesh भेजा था, जिसके फलस्वरूप कुछ समय बाद 242 बीसी में हिमाचल में बौद्ध धर्म का प्रवेश हो गया। क्वेश्चन नंबर टू, शुंग वंश की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर है एक सौ पचासी बीसी। शुंग वंश की स्थापना एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में मौर्य साम्राज्य के अंतिम राजा बृहद्रथ को मारकर पुष्यमित्र शुंग ने की थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत के नेपोलियन समुद्रगुप्त ने कब पर्वतीय जनपदों को जीतकर अपना आधिपत्य जमाया? इसका आंसर है 340 ईस्वी। समुद्रगुप्त ने कुलिंदों, योधेयों, अर्जुनेयों को अपनी संप्रभुता स्वीकार या उससे लड़ने के लिए बाध्य किया। उसी के फलस्वरूप 340 ईस्वी में वो अपने अभियान में सफल हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर, हूणों ने तोरमाण के नेतृत्व में पश्चिमी हिमालय पे हमला कब किया? इसका आंसर है 521 ईस्वी। 521 ईस्वी के लगभग हूणों ने तोरमाण के नेतृत्व में पंजाब तथा पश्चिमी हिमालय पर आक्रमण किया। तोरमाण के पश्चात उसके पुत्र मिहिरकुल ने 525 ईस्वी के करीब पंजाब से ग्वालियर तक के प्रदेश को अपने आधिपत्य में कर लिया था। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का एटिला किसे कहा जाता था? इसका आंसर है मिहिरकुल। मिहिरकुल हूण राजा तोरमाण का पुत्र तथा उसका उत्तराधिकारी था। मिहिरकुल को बड़ा ही अत्याचारी शासक माना जाता है। उसने बौद्धों पर बहुत अत्याचार किए और उनका कठोरतापूर्वक दमन किया। इसी वजह से उसे भारत का एटिला कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चीनी यात्री हवेनसांग के अनुसार 500 ईस्वी में कुल्लू पर किसका शासन था? इसका आंसर है विहंग मणिपाल। संस्कृत साहित्य में कलूत के नाम से प्रसिद्ध इस रियासत की स्थापना विहंग मणिपाल ने की थी। इस रियासत की राजधानी जगत सुख थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, महमूद गजनबी ने नगरकोट पर कब आक्रमण किया?
इसका आंसर है 1009 ईस्वी में। उस समय जयचंद जगदीश चंद्र नगरकोट का शासक था। क्वेश्चन नंबर एट, नगरकोट का किला तुर्कों के कब्जे में कब तक रहा? इसका आंसर है 1043 ईस्वी तक। 1043 ईस्वी तक कांगड़ा किला तुर्कों के कब्जे में रहा था। 1043 में कांगड़ा के किले को तोमर राजाओं ने आज़ाद करवाया था। 1051 से बावन तक तुर्कों के कब्जे में चला गया। 1060 में कांगड़ा के राजाओं ने पुनः कांगड़ा के किले पर कब्जा कर लिया। क्वेश्चन नंबर नाइन, महमूद गजनबी की सेना ने कांगड़ा जिले के कौन से मंदिर को पांच बार लूटकर नष्ट किया? इसका आंसर है बृजेश्वरी मंदिर। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार महाभारत काल में पांडवों ने इस मंदिर का निर्माण किया था। 1009 ईस्वी में महमूद गजनबी ने इस मंदिर को पांच बार लूटकर नष्ट किया था। क्वेश्चन नंबर टेन, मुहम्मद बिन तुगलक ने नगरकोट पर कब आक्रमण किया? इसका आंसर है 1337 ईस्वी में। मुहम्मद बिन तुगलक ने तत्कालीन नगरकोट के राजा पृथ्वीचंद को पराजित करने के लिए 1337 ईस्वी में सेना भेजी थी और उसे हराया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन, तैमूर लंग ने कांगड़ा पर कब आक्रमण किया था? इसका आंसर है 1398 ईस्वी में। 1398 ईस्वी में मंगोलों ने तैमूर लंग के नेतृत्व में तत्कालीन कांगड़ा के राजा मेघचंद पर आक्रमण किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मुसलमान कवि आजुद्दीन खालिद खान ने फिरोज शाह तुगलक के आदेश पर कितने संस्कृत पुस्तकों को फारसी में अनुवाद किया था? इसका आंसर है 1300 पुस्तकों को। 1365 ईस्वी के रूपचंद और फिरोज शाह तुगलक के समझौते के बाद इन पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करके इसका नाम दलाई ए फिरोज शाही रखा गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बाबर ने कांगड़ा के निकट मलौट में अपनी चौकी कब स्थापित की थी? इसका आंसर है 1525 ईस्वी। बाबर ने 1525 में कांगड़ा के निकट मलौट में अपनी चौकी स्थापित की थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नूरपुर का कौन सा शासक सिकंदर लोदी का समकालीन था? इसका आंसर है भीलपाल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सिरमौर का कौन सा राजा अकबर का समकालीन था? इसका आंसर है धर्म प्रकाश। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अकबर ने सिकंदर शाह को पकड़ने के लिए 1556 ईस्वी में कहाँ अपनी सेना भेजी?
इसका आंसर है नूरपुर। नूरपुर का राजा भगतमल सिकंदर शाह का दोस्त था, इसीलिए सिकंदर शाह ने नूरपुर में शरण ले रखी थी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पंजाब की पहाड़ी रियासतों के राजकुमार जो कि मुगल दरबार में बंधक होते थे, उन्हें मियाँ की उपाधि किस शासक द्वारा दी जाती थी? इसका आंसर है जहांगीर। क्वेश्चन नंबर एटीन, पंद्रह सौ अट्ठासी से नवासी में किस राजा ने जम्मू से लेकर कांगड़ा तक सभी प्रमुख पहाड़ी रियासतों को अकबर के विरुद्ध संगठित किया? इसका आंसर है विधिचंद। विधिचंद जयचंद का पुत्र था जो कि कांगड़ा का राजा था। पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में जयचंद की मृत्यु के बाद विधिचंद गद्दी में बैठा और फिर उसने पंद्रह सौ अट्ठासी नवासी में अकबर से विद्रोह किया। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किस रियासत के शासक ने मुगल सम्राट जहांगीर को कांगड़ा का किला जीतने में मदद की थी? इसका आंसर है नूरपुर। सोलह सौ पाँच ईस्वी में विधिचंद की मृत्यु के बाद उसका पुत्र त्रिलोकचंद कांगड़ा का राजा बना। सोलह सौ सत्रह ईस्वी में जहांगीर ने तत्कालीन नूरपुर के राजा सूरजमल और कुली खान को कांगड़ा का किला जीतने के लिए भेजा, लेकिन सूरजमल के विद्रोह की वजह से जहांगीर ने सूरजमल के छोटे भाई जगत सिंह की मदद से बीस नवंबर सोलह सौ बीस को कांगड़ा किला जीत लिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, धमेरी का नूरपुर नाम किसने रखा है? इसका आंसर है जहांगीर। जहांगीर सोलह सौ बाईस ईस्वी में धमेरी आया और उसने अपनी पत्नी नूरजहां के नाम पर इसका नाम नूरपुर रखा और इसके साथ में जहांगीर ने कांगड़ा किले के अंदर एक मस्जिद का भी निर्माण करवाया था।
कैसा लगा आपको आज का हमारा ये वीडियो? कमेंट सेक्शन में जाकर हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.